हागो कुर्ब समाजदा अध्यक्षरो यूकरा कन्मिनी मत यो मुखन रो हागो भावी प्रदान मंत्री गलो यो तेनिद्यूसा तम्यलगु देश मातार रुद्दा रहे तंक सेवा बज़े standpoint theta रख्जान मंत्री गर रुद्दा रुद्देंस अखें हो थेख्डम अफटी अध्यक्रो कलिष ओक्ष्द स३्पित न्युकं़। ऐ Müनुगो पाल जी रख्वर कार्गे जी आतल mortal युक्त। दिनीश गुंडूराव जी, सिद्धरमया जी, जी परमेश्वर जी, के एच मुन्यप्पा जी, इश्वर खांडरे जी, जगदेव गुटेदार जी, कॉंग्रेस पार्टी के सब मंत्री, MLA's, MLC's, NETA, यूथ कॉंग्रेस, NSUI, महिला कॉंग्रेस, सिवा दल के हमारे सब लोग, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, तमस्कार, अब भाईया देखिए, आपने आपने बोला, आपने बोला की, चोकीदार चोर है, और कल परसो, नरेन्व मोदी जी, पूरे देश को चोकीदार मनाने के कोशिश कर रहे है, जब वो प्रधान मंत्री बने थे, तो उन्हेंने कहा था, मुझे प्रधान मंत्री मत बनाओ, मुझे चोकीदार बनाओ, याद है आपको? याद है न? उन्हेंने ये तो नहीं कहा था न? कि पूरा का पूरा हिंदुस्तान उसको चोकीदार बनाओ, ये तो नहीं कहा था, ये कहा था, कि मुझे प्रधान मंत्री बनाओ, मैं चोकीदार बनूगा, चोकीदारी किसकी की? जवाब दो भाईया, चोकीदारी किसकी की नरेंद मोदी ने? अने लंबानी की की? की नहीं की? महुल चोकसी, नीरब मोदी, ललित, मोदी, विजै मालिया, इनकी चोकीदारी की? बुलवावा में अटैक हुआ? उसी दिन, आपने अखबार ठीक से पड़ा हुआ, पड़ा तो उसी दिन, छोटा सा अर्टिकल था, अदानी जी को हिंदुस्तान के छे एरपॉर्ट चोकीदार ने दे दिये, राफाइल के बारे में थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, क्योंकि पूरे देश में मुद्दा बना है, बाई और बेनो, राफाइल हिंदुस्तान की एरफॉर्स का हवाईजास, दुनिया की सबसे बड़ी डिफेंस डील है, इससे दुनिया में कोई बड़ी डिफेंस डील नहीं, हजारों करोर रुपे की, यूपिये सरकार ने साफ कहा था, हिंदुस्तान एरोनाटिकल लिमिटेड कंपनी को कॉंट्राइक मिलेगा, बैंगलोर में, औरिस्सा में, अलग-अलग प्रदेशों में राफाइल हवाईजास बनेगा, एंटनी जी ने साफ कहा 526 करोड रुपे एक हवाईजास के लिए, चोकिदार प्रदान मंत्री बनता है, पहला काम, फ्रांस जाता है, उसके साथ अने लंबानी जाते हैं, कब उसने, तब चोकिदार ने नहीं कहा, कि भाईयास आप सब चोकिदार हो, चलो आप सब मेरे साथ, चलो फ्रांस, तब तो चोकिदार सिर्फ अने लंबानी को ले गया, भाईयों और बहनों पूरा कॉंट्रेक्ट बदल डाला, पाँच सो चब्विस करोड रुपए का वाईजाज, चोकिदार जी ने सोला सो करोड रुपए में करीदा, और करनातक के युवाँ आप सुनो, आप दिन भर रोजगार मांगते हो नरेंद्र मोदी जी से, दिन भर आप कहते हो नरेंद्र मोदी जी हमें रोजगार दो, और नरेंद्र मोदी जी ने आप से रोजगार जिना, एचेल में हवाईजार बनना था करनातर के युवाओं को रोजगार मिलना था नरेन जबोदी ने का ना चोकिदार अनिल अमबानी को देगा अनिल अमबानी जी ने जिन्दगी में हवाईजार नी बनाया कभी नी बनाया कॉंटर्ड मिलने से दस दिन पहले अनिल अममानी ने कंपणी खोली। उस कंपणी ने पहले कुछ नी किया, दुनिया का सबसे बड़ा कंट्रैक्ट। डिफेंस का कंट्रैक्ट उस कंपणी को नरेंद्र मोधी जी ने दिया। पाँसो चब्वीस करोड रुपय का वाईजास सोला सो करोड रुपय में डायरेक्ट अनिलंबानी को 30,000 करोड रुपय का फाइदा मिला सिधा जेब में फ्रांस का राश्टरपती कहता है मुझे नहीं मालूम मुझे नहीं मालूम मुझे तो नरेंद्र मोदी ने साफ कहा था हिंदुस्तान के चोकीदार ने साफ कहा था कि अनिलंबानी को कॉंट्रेक्ट मिलना है मतलब फ्रांस का राश्टरपती कह रहा है कि हिंदुस्तान के चोकीदार ने एक गेट खोला और चोर को अंदर कर दिया कहा भहिया आजाओ अंदर 30,000 करो रुपए की चोरी करो फ्रांस का राश्टरपती कहता है CPI का डिरेक्टर कहता है चलो भहिया मैं इंक्वाइरी करूँगा चोकिदार ने चोरी किये रात के धेर बजे चोकिदार जी CPI डिरेक्टर को उठागे फेक देते हैं के ते निकलो यहां से कोई इंक्वाइरी नहीं होने वाली सुप्रीम कोट कहता है चोकिदार जी CPI डिरेक्टर को वापिस लाईए चोकिदार जी कहते है हाँ भहिया चलो CPI डिरेक्टर वापिस आओ और फिर घंटों में कारगे जी कमिटी पे थे घंटों में CPI डिरेक्टर को वापिसर निकाल देते हिंदू अखबार में आता है डिफेंस मिनिस्ट्री के सबसे बड़े अपसरों ने लिखा है चोकिदार चोड है साफ लिखता है उसमें हिंदू अखबार परिये उसमें लिखा है की हिंदुस्तान के चोकिदार ने parallel negotiation चलाया negotiation टीम कहती है की चोकिदार हमें काम नहीं कमने देरा चोकिदार डायरेक्ट फ्रांस से बात कर रहा है अगर चोकिदार में हम पर भरोसा नहीं है तो हमें हता दीजिए उससे डारेक्टि करवाईए बाई और बेनो चोकिदार चोरी करते हुए पकड़ा गया और जैसे ही चोकिदार चोरी करते हुए पकड़ा गया चोकिदार कहता है पूरा हिंदुस्तान चोकिदार पूरा हिंदुस्तान चोकिदार मगर पकड़े जाने से पहले पूरा हिंदुस्तान चौकीदार नहीं था पकड़े जाने से पहले सिरफ नरेंदुमोधी चौकीदार था है ला भाई और बेहनों चोर पकड़ा गया पूरा देश जानता है देखो पूरा देश जानता है कि चौकीदार चोकिदार चोकिदार मगर सिरफ चोकिदार चोड नहीं है चोकिदार जी जोटे वाइदे भी करते हैं जहां जाते हैं कोई ना कोई जोटा वाइदा करके चले जाएंगे आपको याद होगा 2009 में चुनाव से पहले मैं यहां आया था और अपने भाशन में मैंने कहा था सोन्या जी ने कहा था कारगे जी ने कहा था कि 371 जे हम आपको दे देंगे नरेंदर मोधी जी ने कहा 15 लाग रुपए दे देंगे नरेंदर मोधी जी ने कहा 2 करोड युवाव को रोजगार दे देंगे मोधी जे ने कहा चोकीदारी करूँगा पंद्रा लाग रुपे हर बैंक कार्ण में दे दूँगा मिला आपको हमने कहा था 371 जे आपको मिलेगा मिला मिला आपको हमने कहा था किसान के करदा माफी होगी किसान के करदा माफी हो गई सिर्फ करनाटक में नहीं मध्यप्रदेश, राजिस्तान, चप्तिसगार, पंजाब और करनाटक में कॉंग्रेस पार्टी ने किसान के करदा माफी की आपको 371 से आप सब को जबरदस फायदा हुआ पिछले पांच साल में 30,000 युवाओं को 371 जेके माधियम से रोजगार मिला है हर साल 6,000 स्टुडेंट्स को कॉलेजिज में एंजिनियरिंग कॉलेजिज में अद्मिश्मिन मिलता है हर साल 800 स्टुडेंट्स को मेडिकल कॉलेज में अद्मिश्मिन मिलता है तो भाई और बहन और जो हम कहते हैं हम कर देते हैं अगर आप हमारे स्टेट से सुनोगे, वो काम हम पूरा करके आपको दे देंगे, और आपके सामने सच्चा ही है, मैंने आपको दो तीन उधारन दिये, कर्जा माफी का उधारन दिया, 371J का उधारन दिया, और चुनाओं में इस बार हमने बड़ा, बहुत बड़ा निन्ने ले लिया है, नरेन रिमोधी जी तीन लाग पचास हजार करोर रुपए, पंद्रा बीस लोगों का कर्जा माफ करते हैं, आज वो कहते हैं, हम सब चौकीदाथ, मगर सारे तीन लाग करोर रुपए उन्होंने, पंद्रा लोगों का कर्जा माफ किया, किसान का एक रुपए कर्जा माफ नहीं किया, हमने निन्ने ले लिया है, चुनाओ के एक दम बाद, कॉंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के गरीब लोगों को डाइरेक्ट बैंक अकाउंट में प्रसा देने जा रही है, हमने एक दिन्ने ले लिया है, कि हम ग्यारेंटीट मिनिममम आमदनी हिंदुस्तान के हर नागरिक को देने वाले हैं, मतलब एक मिनिममम इंकम लाइन तेह की जाएगी, और उस मिनिममम इंकम लाइन से जो भी लोग नीचे हैं, उनके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा डाल कर उनको मिनिममम इंकम लाइन तक पहुँचाया जाएगा, एतियासिक निन्ने है, किसी भी देश ने ऐसा निन्ने नहीं लिया है, कॉंग्रेस पार्टि ये निन्ने हिंदुस्तान में गरीबों के लिए लेने जा रही है, मोधिजी जाते हैं, जहां भी जाते हैं कहते हैं रोजगार, दो करोर युवाओं को हर साल मैं रोजगार दूँगा, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, कि आपको रोजगार मिला, नरेंद्रे मोधिजी ने दिया, यहां पे, कॉंग्रेस पार्टी ने आपको रोजगार दिया, 371 जे दिया, हमने आपको रोजगार दिया, नरेंद्रे मोधिजी ने आपको क्या दिया, नोट बंदी थी, 45 साल से सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आज हिंदुस्तान में, हिस्ट्री में, हिंदुस्तान की हिस्ट्री में, किसी ने रोजगार को खतम ने किया, नश्ट ने किया, आठ बेजे रात को नरेंद्र मोधिजी कहते हैं, 500 रुपै का, 1000 रुपै का नोट मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं इसको रद करने जा रहा हूँ, काले धन के खिलाब लडाई, आप सब को बेंट के सामने करा कर दिया, हिंदुस्तान के सब गरीब लोगों को, किसानों को, मज़ूरों को, छोटे दुकान डाईब को, लाइन के सामने करा कर दिया, क्या आपको लाइन में काले धन वाले दिखाई दिये आपको चोड दिखाई दिये उस लाइन में नई हिंदुस्तान की गरीब जनता थी मैं आपको बता पाऊं चोड कहां थे चोड बैंक के पिछले वाले दर्वाजे से अंदर घुशे AC कमरे में बैटे और उन्होंने अपना पूरा का पूरा काला धन सफेद में बगल दिया चोटे दुकानदार बरबाद हो गए Small and Medium बिजनस वाले बरबाद हो गए महिलाएं बरबाद हो गए नरेंद मोधी कहते हैं काले धन के खिलाब नडाई चल रही है उसके बाद गबबर सिंग टैक्स लाते हैं कहते हैं नोट भंदी से जितना नुक्सान होना तर नहीं हुआ अब मैं और नुक्सान करना चाहता हूँ गबबर सिंग टैक्स लाते हैं कि कहता एक टैक्स होगा पांच अलग अलग टैक्स आज तक किसी को नहीं समझा रहा क्या हुआ चोटे दुकांदार मिदल साइज बिसने सब बरबाद हो गए लाकों लोग में रश्टार हुए कि मैं आपको स्टेज से साफ कह रहा हूं करनात्य के छोटे दुकांदारों से कह रहा हूं आप अच्छी तरह सुन लीजिए जैसे ही हमारी सरकार 2019 में आएगी वैसे ही हम गबर सिंग टैक्स को बदलके आपको सची जी एस्टी दिलवा देंगे यह पांच तैक्स नहीं होंगे एक टास होगा एक टास होगा कम से कम टैक्स होगा हो और साधारन site मोगा जो जो चोटे दुकानदारों को, स्मॉल मीडियम साइज बिजनस वालों को नुकसान हुआ, हम उसके बारे में कुछ नहीं कर सकते हैं, मगर हम GST बदल के, भविश्य में आपको ये नुकसान नहीं होने देंगे, ये कॉंग्रेस पाती का वाहिदा है, करनातक में हमारी के साथ चुनाओ जीतने जा रहे हैं, दोनों पार्टियां एक होकर मिलकर लड़ रही हैं, और हमने जो करनातक में वाइदा किया था, कर्जा माफ्री का वाइदा किया था, वो हमने पूरा किया, हजारों करोर रुपे हमने करनातक के किसानों को दिये, और फिर नरेम में जो पूरे देश को चौकीदार बनाना चाहते हैं, यहां के कहते हैं, कॉंग्रेस पार्टी ने कर्जा माफ्री नहीं की, आपके सामने आगे जूट बोलते हैं, साफ आक रहे हैं, हजारों करोर रुपे कॉंग्रेस पार्टी ने यहां करनातक में कर्जा माफ्री किया है, इ Спектस अभ जानती। कोउग्राइस पार्टी ने कितना करजा माफ किया। मगर हम वहारुकणा नहीं चाहते हैं। करजा माब भी मदग जरूर होगी। मगर हम किसान की जिन्दगी बदलना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि खेट के बिल्कुल पास। किसानों के पास food processing plant लगे मध्य प्रदेश रादिस्तान चतिछ गर करनाठक में पंजाब में हम खेतों के पास food processing के कार खाने लगाना चाहते हैं जहाँ आलू गाते हैं वहाँ अलू केचिप कार खाना जहां टमातर उखता है टमातो केचप का कार खाना जहां सोयबी नुगाए जाता है वहां तेल का कार खाना गोल्ड चेन बनाना चाहते हैं आपको किसानों को स्टोरिज की फसिलिटी देना चाहते हैं कि आपका जो माल है आपको उसके लिए सही दाम मिले अनाज के लिए, फल के लिए, सबजी के लिए आपको सही नाम मिले आपको याद होगा जब कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी हर साल हम MSP को बढ़ाते थी नरेंद्र मोधी जी MSP को नहीं बढ़ाते हैं आपसे उन्होंने बोनस चीन लिया आप बोनस का आप अपने मित्रों को उन्होंने डिस्ट्रिक्स बांट रखे अने लंबानी को जम्मू कश्मीर दे रखा था अलग-अलग डिस्ट्रिक्स अने लंबानी को दे रखे आप लोग भीमा का पैसा डालते हो नुकसान आपका होता है और हजारों करोर रुपे उन्हीं 15-20 लोगों को फाइदा होता है दो हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं एक किसान का मजदूर का छोटे दुकांदार का हिंदुस्तान और दूसरा अनिलंबानी का मेउल चौकसी का निरभ मोदी का उनके पास प्राइवेट हवाई जहास बड़ी बड़ी गारिया सब कुछ उनके बच्चों के लिए बहतरी इन कॉलेज प्राइवेट हस्पताल और दूसरे हिंदुस्तान में जो गरीब लोग हैं आप दिमार हो आपको प्राइवेट हस्पताल में जाना पड़ेगा प्राइवेट हस्पताल में आपको MRI कराना हो ओपरेशन करवाना हो तो जेव से पहले पैसे निकाल के दो उन्हीं 15-20 वंगों को मेहुल चौक्सी को, नीरभ मोधी को विजय मालिया को, उन्हीं को पैसे दो किसे का घर में कैंसर होता है दिल का दोड़ा परता है, दिल की बिमारी होती है लागों रुपए आप निकाल के दो पूरा पूरा फाइदा उनको बच्चे को एंजिनियर बनाना है, डॉक्टर बनाना है, लोयर बनाना है पहले जेब मेंसे पैसा निकालो, लाखों रुप है उनके जेब में डालो फुरे आपके बच्चे लोयर एंजिनियर बन सकते हैं ऐसा हिंदुस्तान हमें नहीं चाहिए एक हंदुस्तान होगा, एक जंदा है, एक हंदुस्तान होगा अगर उनका कर्जा माफ होगा तो फिसान का कर्जा माफ होगा अगर उनके बच्चों को शिक्षा मिलेगी तो फिसान मजदूर छोटे दुकानदारों के बच्चों को शिक्षा मिलेगी अगर उनको स्वास मिलेगा तो फिर आपको भी स्वास मिलेगा ये कॉंग्रेस पार्टी की सोचे 2019 में बजट में सरकारी हस्पताल कोलने के लिए सरकारी स्कूल कॉलेजिस कोलने के लिए हम पैसा डालेंगे आपके लिए डालेंगे आपके भविश्य के लिए डालेंगे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि प्राइवेट लोगों के लिए जगे नहीं होनी चाहिए आप प्राइवेट हस्पताल खोलना चाहते हो आप खोलो आप प्राइवेट कॉलेजिस खोलना चाहते हो आप खोलो मगर सरकार की लिए जिमेदारी होती है सरकार की जिमेदारी है कि जो गरीब लोग है कमजोर लोग है उनके भी बच्चों के लिए स्कूल और कॉलेजेंज यूनिवर्सिटी हो उनके बच्चों के लिए भी हस्पताल हो उनके माता पिताओं के लिए भी हस्पताल हो ये जिम्मेदारी हम पूरी करेंगे और आज हिंदुस्तान में जहों भी देखो नरेंद्र मोदी जी नफरत फिलाते हैं एक धर्ण दूसरे धर्ण के बीच में नफरत गलतों को मारा जाता है पीटा जाता है रोहित वेमिला जैसे युवाओं को कुछला जाता है और इनका लक्ष Constitution को रद करना नरेंद्र मोदी दिल में चाते हैं जैसे उन्होंने नोट बंदी में 500 रुपे और 1000 रुपे का नोट खतम किया वैसे नरेंद्र मोदी जी हिंदुस्तान के Constitution को खतम करना चाते है हम ये कभी नहीं होने देंगे चाहिए कुछ भी हो जाए हिंदुस्तान के Constitution को नरेंद्र मोदी आरेसेस के लोग कभी नहीं चूपाएंगे कॉंग्रेस पाद यह नहीं चूने देगी सुप्रीम कोट के जज बाहरा आते हैं खड़े होते हैं प्रेस के सामने कहते हैं कि हमें काम करने नहीं दिया जा रहा है नयाय नहीं दे सकते हैं आम तोर से जनता सुप्रीम कोट में जाती है जाजिस के पास जाती है पहली बार एतियास में देखने को मिला सुप्रीम कोट के जजिस प्रेस के सामने आते हैं जनता के सामने आते हैं कहते हैं हाथ जोड़के कहते हैं जन्ता से कहते हैं हमें नहीं आई दो हमें नहीं आई नहीं मिल रहा है RBI से बिना पूछे नोट बंदी करते हैं Supreme Court जजजेस को काम नहीं करने देते Election Commission पर दबाब डालते हैं जो भी हिंदुस्ताइन के इंस्ट्यूशन से सब को खतम करना चाहते हैं नरेंद बोदी चाहते हैं कि सिर्फ एक व्यक्ति राज करें बाशन में कहते हैं लाल किले में जाके कहते हैं मेरे आने से पहले मेरे प्रदान मंत्री बनने से पहले हाथी सो रहा था मतलब मेरे आने से पहले हिंदुस्तान में कुछ नहीं हुआ अकेला ही वो हिंदुस्तान को चलाना चाहते है मगर चोरी पकड़ी जाती है जब चोकिदार की चोरी पकड़ी जाती है तो पर चोकिदार कहता है पूरा हिंदुस्तान चोकिदार सरकार एक भी अतनी चलाएगा अन्य लंबानी की मदद अदानी जी की मदद एक चौकिदार करेगा मगर जब चोरी पक्री जाती है तो पिर पूरे देश को चौकिदार बनाने की कोशिश कर रहे हैं मोधी जी आप देश को समझाईए आपने बात बोली थी मैं चौकिदार हूँ आपने यह नहीं बोला था कि पूरा देश चौकिदार है आप देश को समझाईए तीस हजार करोर रुपए आपने चोरी करके आन्य लंबानी को क्यों दिये आप देश को समझाईए कि ओएर फोर्स से आपने तीस हजार करोर रुपए चोरी क्यों किया तूरा देश आप से पूछ रहा है देश को आप जवाब दीजिए बहाने मत बनाईए कॉंडेस पार्टी के कारे करता हूँ से मैं कहना चाहता हूँ विचारदारा की लगाई है यहाँ पे हम जंता देल के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे है सारी की सारी सीटे यहाँ पे हमें जीननी है हर पॉलिंग बूच पे आपको लड़ना है हर पॉलिंग बूच पे लड़ना है और कॉंग्रेस पार्टी को जिताना है आप हमारे लड़ते हो इसके लिए मैं आपको दिल से धने चाहिए